नमस्कार साथियों, मैं शोभित सिंह Maxup Knowledge में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं। दोस्तों, cuet 2023 की preparation के लिए Maxup Knowledge पे ये सीरीज आ चुकी है। आज इस सीरीज की दूसरी क्लास है। आप लोगों को बता दूं, जैसे पीछे हम लोग 60 प्लस वीडियो के मदद से हम लोग अपनी cuet 2023 के preparation में योगदान दिए थे, उसी तरह 2023 की सीरीज़ के लिए और थोड़ी नेक्स्ट लेवल की सीरीज आई है, जिसमें हम लोग आज ये हमारी सीरीज की दूसरी क्लास है। खास करके M A M S C geography वालों के लिए सीरीज है, हिंदी English मीडियम दोनों के लिए फ़ायदेमंद होने वाली है। कई चीज़ें ऐसी थी कि हमारी preparation कैसे होगी, हमारी क्लासेस कैसे रहेंगी, ये पिछली क्लास में आप लोगों को बता चुका हूँ। आज उस सीरीज़ की दूसरी क्लास है, उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए तो हम लोग शुरू करते हैं अपनी इस preparation की दूसरी क्लास की, अपनी सीरीज़ की दूसरी क्लास में आप लोगों को सारी बेसिक चीज़ें बता दी थी, कैसे preparation होगी, हमारी सीरीज़ कैसे रहेंगी, कैसे कैसे क्लासेज आएंगी, telegram channel का क्या रोल रहेगा, ये सारी बातें आपको बताई थी। तो यहाँ अभी हम लोग क्वेश्चंस देख रहे हैं, ये सभी चुने हुए क्वेश्चंस हैं, आपके cuet DU की preparation के लिए आपको हेल्प करेंगी। ये बहुत चुने हुए क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो और आपके एग्जाम में आप इससे ज़रूर बेहतर फाइट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी इस सीरीज की इस दूसरी क्लास की, जो कि उसमें आज का ये पहला क्वेश्चन है। पिछली क्लास में हम लोग चार पाँच छः क्वेश्चन देखे थे, क्योंकि आ, कुछ दूसरी बातें भी बताई थी तो उधर ज़्यादा टाइम चला गया था, तो कुछ क्वेश्चन लेकिन स्टार्ट कर दिया गया था ताकि आप लोगों को जानकारी मिल जाए कि सीरीज में आ गया और यहाँ पर क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे। आज उस आज केवल हम लोग क्वेश्चन ही देखेंगे कि कहाँ पे कौन से क्वेश्चन हैं, हर फील्ड से सारा मिक्स क्वेश्चन है, चाहे इकोनॉमिक geography हो, पॉपुलेशन geography हो, क्लाइमेटोलॉजी हो, जियोमॉर्फोलॉजी हो, Indian geography हो या रिमोट सेंसिंग हो, सारे जगह से क्वेश्चन मैच कर मिक्स करके यहाँ आपके सामने रखे जा रहे हैं, उसके ऑप्शन दिए जाएंगे। English वालों के लिए भी ऐसा नहीं कि यहाँ केवल हिंदी में लिखा है तो आप केवल हिंदी वालों को ही समझे, English वालों के लिए भी मैं बताता हूँ क्या करना है। अगर पीछे वाली क्लास आप मिस कर दिए हैं तो डिस्क्रिप्शन में playlist की लिंक दी है, वहां जाकर पीछे वाली क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी ये पहली क्वेश्चंस क्या है देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि चतुर्दक क्षेत्र से संबंधित है? ग-, कौन सी गतिविधि हमारा जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है चतुर्दक क्षेत्र से संबंधित है? कई ऐसे काम हैं उसे अलग-अलग कैटेगरी में रखा गया है। जो भी आर्थिक क्रियाएं हैं, गतिविधियां हैं, उन्हें अलग-अलग कैटेगरी में रखा गया है। जैसे प्राथमिक, अ, गतिविधि है, द्वितीयक गतिविधि है, तृतीयक है, फिर चतुर्धक है। इसी तरह यही पूछा है कि चतुर्धारक क्षेत्र में से कौन संबंधित है। ऑप्शन देख लेते हैं, कंप्यूटर का निर्माण, बी कागज और कच्चे लुगदी का उत्पादन, सी विश्वविद्यालय शिक्षण और फोर्थ जो है डी जो है पुस्तकों का मुद्रण। अब इसमें से कौन सा आपका इसका पहला का छठे नंबर का, यानी कि पांच क्वेश्चन हम लोग पिछली क्लास में देख लिए थे, छठे से हम लोग शुरू किए हैं। तो English वाले भी देख लें एक बार। Which one of the following activities is related to quaternary sector.
क्वाटरनरी सेक्टर से कौन सी यहाँ एक्टिविटी जो है उससे रिलेट करती है। आपको बता दूं जो क्वाटरनरी है इसमें क्या होता है, कोई संस्था हो गई, कोई कॉलेज हो गया, कोई विद्यालय महाविद्यालय, वहाँ के प्रबंधक, प्रचार, इन सभी से जुड़ी जो चीज़ें रहेंगी वो किस में रखी जाएंगी, क्वाटरनरी सेक्टर में रखी जाएंगी। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि कंप्यूटर का निर्माण नहीं रहेगा, कागज और कच्चे लुगदी का उत्पादन नहीं रहेगा। हाँ, विश्वविद्यालय शिक्षण आप देख रहे हैं एक संस्था है, यहाँ प्रबंधक होंगे, प्रचार होंगे, ये सब क्या है आपका चतुर्थक में आएगा। और इस वजह से हम कहेंगे कि पहले का यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका राइट ऑप्शन होगा। इसकी एक खासियत आपको बता दूं, ये जो सीरीज है इसमें जो हम लोग क्वेश्चन कर रहे हैं इसमें एक एक क्वेश्चन, ऐसा नहीं है कि आपको अगर मैं कोई क्वेश्चन बता रहा हूँ तो उससे केवल एक क्वेश्चन ही आपका क्लियर होगा, नहीं, उसको मैं एक्सप्लेन भी करूंगा। आप लोग पिछले क्लास में देखे होंगे, अभी उसमें कोई जैसी टॉपिक रहेगी जितनी आवश्यकता रहेगी उसे एक्सप्लेन किया जाएगा। ज़रूरत पड़ी तो एक एक ऑप्शन भी एक्सप्लेन किया जाएगा ताकि आपको अगर वो क्वेश्चन घुमा के पूछता है तो वहाँ पे आपको क्लियर रहे। जैसे अभी मैंने इसके बारे में बताया, अब आपको ये पता चल जाना चाहिए कि इस सेक्टर में क्या-क्या आता है। जैसे प्राइमरी में आ जाएगा तो प्राइमरी में क्या आता है, फार्मिंग आता है, कृषि आती है, कृषि से लोग जुड़े होते हैं। अब प्राथमिक गतिविधि है ये, और ज़्यादातर लोग ग्रामीण क्षेत्र के जो लोग होते हैं वो प्राथमिक गतिविधि से जुड़े होते हैं। कहीं भी आपको ध्यान आता है ग्रामीण क्षेत्र है तो आपके दिमाग में ये फेस बन जाता है कि वहाँ पर फार्मिंग वाला काम होगा, फार्मर होंगे गाँव में ज़्यादातर, तो ये प्राथमिक गतिविधि हो गई। इसी तरह यहाँ का आपका जो विश्वविद्यालय शिक्षण है ये किसमें है, चतुर्थ क्वाटरनरी सेक्टर में आता है। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन क्लियर है और इसे आप नोट करते चलिएगा। रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप इसे नोट करते चलिएगा। इनकेस आप अगर एक दो दिन बाद इसे रिवीजन करते हैं या एक हफ्ते बाद या लास्ट टाइम एग्जाम के टाइम, या आप ये वीडियो दोबारा आप रिवीजन करना चाहते हैं, याद करना चाहते हैं, तो वो आप अपने सामने रखकर उसे याद करेंगे तो अच्छा रहेगा। आपको कुछ बातें बता दूं, जैसे कि इस चैनल पर जो आपका, अम, जो भी मैं geography पढ़ाता हूँ उसमें इमेज और एनिमेशंस के माध्यम से भी बताता हूँ। तो अब वो तो यहाँ पर संभव है नहीं, इसलिए मैं उसे telegram channel पर शेयर करता हूँ। telegram channel की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, फ्री चैनल है, वहाँ से जाकर एनिमेशन, इमेज और भी आर्टिकल्स के माध्यम से आप इस टॉपिक को, कोई भी टॉपिक जो बताई गई रहती है उसे अच्छे से समझ सकते हैं। जिस दिन कोई एनिमेशन या इमेज देना होता है मैं पहले ही वीडियो में बता देता हूँ। जब भी वीडियो आपके पास पहुंचेगी उसके कुछ सेकंड बाद telegram channel पर वो वीडियो या एनिमेशन वहाँ पर पहुँच जाएगी या इमेज पहुँच जाएगी, जिससे आपको टॉपिक समझने में थोड़ा ईजी हो जाए। क्योंकि geography जो है फिगर के माध्यम से अगर समझा जाए तो और इंटरेस्टिंग बन जाती है और मैप के माध्यम से समझा जाए। जो भी मैप रहता है मैं यही बताता हूँ, लेकिन हाँ इमेज जैसे अब हिमालय कैसे बना, तो हिमालय कैसे बन रहा है एनिमेशन के माध्यम से बताया गया, टेलीग्राम पे आपको शेयर कर दिया गया, आप उसे अच्छे से देखें और आपको समझ में आ गया, वो आपको नहीं भूलेगा। ये खास बातें हैं। डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी है telegram channel की, वहाँ से जाकर आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। आगे चलते हैं, सेवन्थ नंबर क्वेश्चन है, जनसंख्या पिरामिड किसके लिए उपयोगी होता है?
पिरामिड भी कई होते हैं, बनाया जाता है। तो उसमें कहा गया जनसंख्या पिरामिड किसके लिए उपयोगी, क्या हमारा उसका क्या यूज है। तो देखते हैं ऑप्शन, जन्म दर को व्यक्त करने के लिए, बी जन जनसंख्या संसाधन के आयु लिंग वितरण को व्यक्त करने के लिए, सी है जनसंख्या वृद्धि दर व्यक्त करने के लिए, डी मृत्यु दर व्यक्त करने के लिए। जनसंख्या पिरामिड पूछा है। इंग्लिश वाले देखिए हम, population pyramid are useful to, population pyramid are useful to, option है आपका indicate the birth rate, express the age sex distribution of a population, express the population growth rates, fourth है इंडिकेट द डेथ रेट। अब इसमें आपको अब बताइए, सोचिए आपकी जनसंख्या पिरामिड किसके लिए क्या इससे बातें हो सकती हैं, किससे जुड़ी हो सकती हैं। तो आपको बता दूं कि जो जनसंख्या पिरामिड है इसमें आयु और लिंग के माध्यम से कैसी संरचना हमारी जनसंख्या की है, वहां पर ये अनुमान लगाया जाता है कि आयु के हिसाब से और लिंग के हिसाब से कैसी जनसंख्या है, इसे हम जनसंख्या पिरामिड के माध्यम से दिखाएंगे। तो यहाँ आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी जो इसका है राइट ऑप्शन होगा, ऑप्शन बी जनसंख्या संसाधन के आयु लिंग वितरण को व्यक्त करने के लिए किसका यूज किया जाता है, जनसंख्या पिरामिड का। तो आई होप कि आपको ये बातें क्लियर हैं। तो इसका राइट ऑप्शन क्या है, express the age sex distribution of a population, option B इसका राइट ऑप्शन है। दो क्वेश्चन यहाँ क्लियर हो गए। अब ये आपको हमेशा रट जाने चाहिए, अच्छे से सुनिएगा कि जैसे पहले चतुर्धक क्षेत्र का मैंने बोला तो आपका शिक्षण संस्था हो गया, दूसरा क्या बोला, जनसंख्या पिरामिड बोला तो आयु और लिंग वितरण को व्यक्त करने के लिए, जनसंख्या संसाधन के आयु लिंग वितरण को व्यक्त करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। दो बातें यहाँ क्लियर हो गई। आगे बढ़ते हैं। थर्ड है बेरोजगारों के कौशल में बेमेल और उपलब्ध नौकरियों, ध्यान दीजिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। बेरोजगारों के कौशल में बेमेल और उपलब्ध नौकरियों के लिए आवश्यक कौशल के कारण बेरोजगारी क्या है, इसे थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा कि बेरोजगारी, बेरोजगारी की बात करें, बेरोजगारों के कौशल में बेमेल और उपलब्ध नौकरियों के लिए, यानी कि सपोज दैट अगर कोई व्यक्ति है वो क्या है, बेरोजगार है और उसको नौकरी चाहिए, लेकिन वो है तो पढ़ा लिखा शिक्षित है, ऐसा नहीं कि वो शिक्षित नहीं है, शिक्षित है लेकिन फिर भी वो क्या है, बेरोजगार है। क्यों बेरोजगार है? क्योंकि इसने जो जिस क्षेत्र में इसकी एजुकेशन इसने लिया है उस क्षेत्र का उसके नौकरी जो रोजगार उपलब्ध है उससे मैच नहीं करता, यानी कि जो नौकरी की वैकेंसी आई हो उसमें जो एलिजिबिलिटी मांगी हो वो मेरे से मैच नहीं कर रही है। हालांकि मैं पढ़ा लिखा हूँ लेकिन मेरे से वो मैच एलिजिबिलिटी नहीं कर रही है, इस वजह से वो रोजगार नहीं प्राप्त कर सकता। वो क्या हो गया, एक तरह से बेरोजगार की में प्रॉब्लम में है, यानी कि शिक्षित है, जैसा शिक्षा वहाँ चाहिए, जो एलिजिबिलिटी वहाँ चाहिए, लेकिन इसके पास नहीं है। तो इस वजह से क्या हुआ कि यानी कि जो कौशल मेरे पास है जो बेमेल कौशल है मेरे पास, जो उपलब्ध जो होना चाहिए उस नौकरी को पाने के लिए, वैसा कौशल मेरे पास नहीं है, वो क्या हो गया, बेमेल कौशल हो गया। और इसी को उपलब्ध नौकरियों के लिए आवश्यक कौशल के कारण बेरोजगारी क्या है, जन यानी कि आवश्यक जो बेरो-, कौशल होना चाहिए वो नहीं है, उसके वजह से बेरोजगारी जो बनती है वो कैसी बेरोजगारी है। तो ऑप्शन देख लेते हैं, संरचनात्मक बेरोजगारी, चक्रीय बेरोजगारी, प्रतिरोधात्मक बेरोजगारी और प्रच्छन्न बेरोजगारी। इंग्लिश वाले नोट करें। What is unemployment due to mismatch in skill of the unemployed and skill needed for the available jobs. तो यहाँ मिसमैच इन स्किल की बात की गई है कि मिसमैच, मैच ही नहीं कर रहा है, स्किल जो हमारे पास है वैसा स्किल जो चाहिए वैसा मैच नहीं कर रहा है, तो इस वजह से अनएम्प्लॉयड क्या है, कैसी अनएम्प्लॉयमेंट है ये, कैसी बेरो-, अ, कैसी बेरोजगारी है ये। तो ऑप्शन है आपका structural unemployment, cyclic unemployment, frictional unemployment और डिस्कस्ड अनएम्प्लॉयमेंट। तो देखिए पहले एक एक पे चर्चा करते हैं, प्रच्छन्न बेरोजगारी शुरू करते हैं। डी, प्रच्छन्न बेरोजगारी का मतलब ये है कि किसी घर में, किसी परिवार में, अ, दस व्यक्ति हैं, दस व्यक्ति यानी कि दस, उम, सदस्य हैं उस परिवार में, और वो खेती के कार्य, कृषि के कार्य में लगे हुए हैं। दसों सदस्य जो है सभी क्या है, कृषि के क्षेत्र में लगे हुए हैं। हालांकि उन्हें अगर, अ, बाकी छह व्यक्ति आराम से बैठे रहें, वो कुछ काम ना करें, फिर भी उनकी खेती होगी अच्छे से, कोई, अ, प्रॉब्लम नहीं होगी। चार लोग भी पर्याप्त हैं उस खेती को करने के लिए, लेकिन सारे दस लोग बैठ के अगर उसी खेती से खा रहे हैं तो इसका मतलब कि चार लोग जो मेहनत कर रहे हैं उनके अलावा जो छह लोग हैं जो बिना मेहनत किए खा रहे हैं या अनावश्यक रूप से उस खेती में लग के काम कर रहे हैं, तो वो क्या है, प्रच्छन्न बेरोजगारी है। यानी कि उन्हें वो बेरोजगारी दिख नहीं रही है। कहने को तो वो सारे दस लोग क्या हैं कि हम कृषि क्षेत्र में लगे हुए हैं, कृषि का कार्य करते हैं, इस वजह से हमारे पास रोजगार है, लेकिन वहाँ पर चार लोगों की ही आवश्यकता है। अनावश्यक रूप से जो छह लोग बाकी लोग परिवार के सदस्य भी उसी में लगे हैं, तो वो क्या है, प्रच्छन्न बेरोजगारी है। काम चार से भी हो सकता है, लेकिन लगे पूरे दसों लोग हैं, तो इस वजह से बाकी छह लोग क्या है, वो प्रच्छन्न बेरोजगारी का या अदृश्य बेरोजगारी का वो शिकार हैं। वहाँ पे उन्हें कहा जाएगा कि ये अदृश्य बेरोजगारी के क्षेत्र में आते हैं। यही हमारा हो क्या हो गया, प्रच्छन्न बेरोजगारी, सॉरी। तो ये क्या पूछा है कि नौकरियों से मैच कर रहा है, ऐसी कोई बात नहीं है कि एलिजिबिलिटी की कोई बात नहीं की गई, कौशल से प्रच्छन्न बेरोजगारी आप लोग समझ गए। तो ये क्या हो गया आपका, ये, ये गलत है, ये नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं, प्रतिरोधात्मक बेरोजगारी।
पर प्रतिरोधात्मक बेरोजगारी का मतलब ये है कि कोई नए की खोज में, नए की खोज में अपनी पुरानी नौकरी छोड़ दे, अपने पुराने क्षेत्र को छोड़ दे, और या तो कोई नई नौकरी कोई पकड़े, नई जॉब पकड़े, और स्टार्टिंग में जो उसे समस्या, जो प्रॉब्लम, जो फ्रिक्शंस आते हैं उसमें वो ग्रसित हो, तो वो क्या है हमारा प्रतिरोधात्मक क्या है, बेरोजगारी है। तो यानी कि नए पहली स्टार्टिंग में जॉब शुरू किए या किसी नए की खोज में अपनी पुरानी जॉब छोड़ दे, वो क्या है हमारी प्रतिरोधात्मक बेरोजगारी है। तो ये भी इसका राइट ऑप्शन नहीं होगा। चक्रीय बेरोजगारी क्या है? चक्रीय, ध्यान से सुनिएगा, साइक्लिक अनएम्प्लॉयमेंट क्या है? साइक्लिक अनएम्प्लॉयमेंट इसका मतलब ये है कि जो एक बार हमारे पास जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो डाउन जा रहा है, फिर एक बार अनएम्प्लॉयमेंट हाई जा रहा है, यानी कि एक बार रोजगार आ रहा है, एक बार फिर रोजगार चला जा रहा है, फिर कुछ ऐसी स्थिति बनी कि रोजगार आया, फिर कुछ ऐसी स्थिति बनी रोजगार चला गया। ये क्या है, एक साइकिल चल रहा है, आ रहा है जा रहा है, आ रहा है जा रहा है। तो ये क्या है, चक्रीय बेरोजगारी। कि जब मंदी की अवस्था होती है, जब देश में मंदी की अवस्था होती है, उसमें क्या होता है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ जाता है, यानी कि बेरोजगारी बढ़ जाती है। लेकिन फिर क्या होता है, जो अर्थव्यवस्था अच्छी स्थिति में आता है, यानी कि मंदी की अवस्था हटती है, अच्छी अवस्था में अर्थव्यवस्था आती है, तो वहाँ पर हमारा क्या होता है, अनएम्प्लॉयमेंट घटता है, यानी कि बेरोजगारी घटती है, रोजगार लोगों को मिल जाता है। तो एक बार क्या हो रहा है कि मंदी की अवस्था में अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ जा रहा है, फिर एक बार हो रहा है जब अर्थव्यवस्था अच्छी रह रही है तब अनएम्प्लॉयमेंट गिर रहा है, तो एक साइकिल चल रहा है। तो यही साइकिल जो अनएम्प्लॉयमेंट है उसे क्या बोलेंगे, चक्रीय बेरोजगारी। तो ये भी आपका नहीं होगा। हाँ, संरचनात्मक बेरोजगारी में आप देखिए कि संरचना हमारी कैसी बन रही है, क्या हमारी जो, जो हमारी अनएम्प्लॉयमेंट है उसकी संरचना कैसी है, यानी कि हम उस चीज़ के लिए एलिजिबल हैं, एलिजिबल हैं, किसी चीज़ से मैच कर रही है, तो ये सब क्या है, संरचनात्मक बेरोजगारी के अंतर्गत आएगी कि यानी कि हमारे पास एलिजिबिलिटी है लेकिन उससे मैच नहीं कर रही है, जो वहाँ पे चाहिए उस जॉब के लिए उससे मैच नहीं कर रही है, वो क्या हो गई हमारी संरचनात्मक बेरोजगारी, यानी कि स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट। तो इसका राइट ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, संरचनात्मक बेरोजगारी, ऑप्शन ए इसका राइट ऑप्शन होगा क्वेश्चन नंबर एट का। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये जो क्वेश्चन है अच्छे से याद हो रहे हैं, आप इसे नोट करते चल रहे हैं। कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जैसे अभी आगे और भी क्वेश्चंस हैं उनके बारे में थोड़ा डीप नॉलेज की आवश्यकता होगी, तो उसके लिए क्या किया जाएगा, telegram channel पर आपके पास जब ये वीडियो पहुंचेगी उसके कुछ सेकंड बाद telegram channel पर उससे जुड़ी कुछ आर्टिकल्स वहां पर शेयर कर दिए जाएंगे। तो डिस्क्रिप्शन में playlist की लिंक दी है, फ्री चैनल है, आप उसे जाकर उसे वहां पे ज्वाइन कर सकते हैं। एक बात और कि आप हो सकते हैं कि वीडियो ये जो है आपको बीच वाली आपको पहुंचे, यानी कि हो सकता है आप स्टार्टिंग से इस सीरीज में न बने हो, तो इसलिए सीरीज का एक playlist बनाई जाती है, उस playlist को भी डिस्क्रिप्शन में रखा जाता है, लिंक वहाँ है, आप जाकर उस playlist को जाइए, उस लिंक पर स्टार्टिंग से क्लासेस देखिए, बीच में मत घुसिएगा, स्टार्टिंग से देखिएगा और एक ही जगह आपको सारी वीडियो मिलेंगी। आज की अगर आप ज्वाइन कर रहे हैं क्लास तो पिछले वाली ज़रूर देखिएगा, अगर पीछे वाली देखे हैं तो आज देखिए, और आगे जो आएगी वीडियो वो आज की वीडियो के लास्ट स्क्रीन पर वहाँ पर कॉर्नर में आपको नेक्स्ट वीडियो भी मिलेगी, साथ में वहीं पर आपको playlist भी मिल जाएगी। playlist का दो जगह आपको ऑप्शन रहेगा, डिस्क्रिप्शन में जाकर ज्वाइन कीजिए या यहाँ से। आगे क्वेश्चन बढ़ते हैं, गैर नवीकरणीय संसाधनों के समूह को चुनिए। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम्स में पूछे हैं, गैर नवीकरणीय संसाधन, नवीकरणीय संसाधन और गैर नवीकरणीय संसाधन, ये दो है, एक नवीकरणीय संसाधन है, एक गैर नवीकरणीय संसाधन है। क्या है इसको बारे में समझते हैं। नवीकरणीय संसाधन का मतलब पहले समझते हैं कि नवीकरणीय संसाधन नाम से पता चल जा रहा है, ऐसा संसाधन जो कि आप कह सकते हैं असीमित उपयोग उसका किया जा सकता हो। नवीकरणीय संसाधन आ, उसका असीमित उपयोग किया जा सकता है, उसका भंडारण बहुत ज़्यादा है, असीमित है उसकी भंडारण, तो वो क्या हो जाएगा, नवीकरणीय संसाधन। एग्जाम्पल के तौर पर आप ले लेते हैं, सूर्य का प्रकाश हो गया, जल हो गया, हवा हो गई, ये सभी चीज़ें क्या है, या वायु संसाधन आप जिसे बोल सकते हैं, ये सभी क्या है हमारे लिए असीमित है। सूर्य का प्रकाश कितना आ रहा है, कभी हमने देखा कि कहीं कमी हो रही है सूर्य के प्रकाश की, नहीं, वो क्या है, असीमित है। तो वो क्या है हमारे लिए एक संसाधन है। सूर्य का प्रकाश भी हमारे लिए संसाधन है। सबसे बड़ा प्राथमिक ऊर्जा का स्रोत क्या है, सूर्य का प्रकाश ही है। सबसे ज़्यादा हमारे पास है भंडार, इतना ज़्यादा है कि वो असीमित है, तो वो क्या हो गया, नवीकरणीय संसाधन हो गया। इसके बाद हमारे पास वायु संसाधन है, कितने वायु संसाधन हैं, इतनी है, इतनी मात्रा में असीमित है ये कि हमें आज तक इतनी जनसंख्या बढ़ती जा रही है उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है कि कमी कभी कोई कमी आ गई, जनसंख्या बढ़ गई कि हमें सांस लेने में हवा की कमी हो गई, नहीं, वो अलग कंडीशन है कि वहाँ पर कैसी टेम्परेचर क्या है, एटमॉस्फेयर, ये सब अलग चीज़ें हैं, लेकिन पर्याप्त मात्रा में, असीमित मात्रा में यहाँ पर क्या है, वायु वायु संसाधन भी हैं। तो ये सब क्या है, नवीकरणीय संसाधन, असीमित भंडार। लेकिन हमारे क्वेश्चन में क्या पूछा है, अनवीकरणीय संसाधन। बहुत लोग कंफ्यूज हो, हो जाते हैं नवीकरणीय संसाधन में अनवीकरणीय। नवीकरणीय का मतलब ये है जो हमारे पास असीमित है, जो खत्म नहीं होंगे। लेकिन नवी अनवीकरणीय संसाधन जो पूछा है, यानी कि ये एक समय ऐसा आएगा कि वो खत्म हो जाएगा, उसका एक भंडार एक निश्चित क्वांटिटी में वो है हमारे पास है, हमारे अर्थ पर वो एक निश्चित क्वांटिटी में है, और वो एक समय ऐसा आएगा, ज़्यादा उसका दुरुपयोग करेंगे, उनको संरक्षित नहीं करेंगे, तो एक समय ऐसा आएगा कि वो ख़त्म हो जाएगा और हमारे जो आगे की जनरेशन के लिए वो नहीं बचेगा, वो हमारे लिए हानिकारक भी है। ये क्या है, गैर नवीकरणीय संसाधन है जो क्वेश्चन में पूछा है। सो I hope कि आपको यहाँ पता चल गया कि गैर नवीकरणीय संसाधन और नवीकरणीय संसाधन क्या है। तो एक बार English वाले भी देख लें।
Choose the set of non renewable resources. Non renewable resources का पूछा है कि इसमें से कौन से नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं। ऑप्शन देखते हैं, यूरेनियम, प्राकृतिक गैस मिट्टी, प्राकृतिक gas uranium phosphate, petroleum uranium भूतापीय ऊर्जा, सेल गैस यूरेनियम मिट्टी। तो आप इसमें बताइएगा कि क्या हो सकता है कि हमारे पास ऐसी कौन सी चीज़ है इसमें से जो एक, आ, मतलब है तो तीन तीन नाम लिखे हैं, इसमें से ऐसा कौन सा है कि जो तीनों जो हैं हमारा क्या है, गैर नवीकरणीय संसाधन है, हमारे पास सीमित उसके भंडार हैं, ज़्यादा उसके भंडार नहीं है। तो यहाँ पर आपके ऑप्शन इसका हो जाएगा प्राकृतिक गैस, यूरेनियम और फास्फेट हमारा क्या है, ऑप्शन बी इसका क्या होगा, राइट ऑप्शन होगा प्राकृतिक gas, uranium, phosphate, natural gas, uranium and phosphate. ये हमारा क्या होगा, हो जाएगा गैर नवी संसाधनों के, नवीकरणीय संसाधनों के क्या हैं, समूह हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसे आप अलग से हाईलाइट कीजिएगा, इसे क्या कीजिएगा आप हाईलाइट कीजिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। ये, ये अगर अभी आप क्लियर कर लेते हैं तो ये आपको क्वेश्चन हमेशा के लिए क्लियर रहेगा, क्योंकि यही क्वेश्चन जो होते हैं बहुत कंफ्यूज करते हैं। इसके जगह आपको कुछ और भी दे सकता है इस ऑप्शन में, तो इसलिए इसी, इसके एग्जाम्पल भी आप अच्छी तरीके से देख लीजिएगा। तो ये हो गया हमारा एक, अ, नाइन्थ नंबर क्वेश्चन। टेंथ पे चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किस क्षेत्र में सबसे पुरानी अच्छी तरह से प्रलेखित शहरी बस्ती, प्रलेखित शहरी बस्ती पाई जाती हैं? क्या है? हांगो घाटी, सिंधु घाटी, नील घाटी, मेसोपोटामिया। अब इसमें आपको बताना है कि इसमें से सबसे अच्छी क्या है, अ, प्रलेखित शहरी बस्ती कहाँ पाई जाती है। In which of the following region has the oldest well documented, uh, urban settlement found? Well documented urban settlement कहाँ पर पाया जाता है? हांगो घाटी, सिंधु घाटी, सिंधु वैली, नील घाटी, नील वैली और मेसोपोटामिया। तो आप लोग इसका नाम सुने होंगे, मेसोपोटामिया इसके लिए बहुत फेमस है, यानी कि प्रलेखित शहरी बस्ती सबसे प्राचीन यहाँ पर सबसे पहले यहीं पर देखा गया था, यानी कि इन सभी से, अ, सिंधु घाटी, हांगो घाटी, इन सभी से पहले मेसोपोटामिया में वहाँ देखा गया था। इस तरह की प्रलेखित बस्तियाँ पाई जाती हैं। कहाँ पर? पुरानी अच्छी तरह से प्रलेखित शहरी बस्तियाँ पाई जाती हैं। ऑप्शन डी इसका मेसोपोटामिया इसका राइट ऑप्शन होगा। आगे चलते हैं इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से कौन सा आंकड़ा जनसंख्या के कार्यशील आयु वर्ग का प्रतिनिधित्व करता है? निम्नलिखित में से, फिर से रिपीट कर रहा हूं, निम्नलिखित में से कौन सा आंकड़ा जनसंख्या के कार्यशील आयु वर्ग का प्रतिनिधित्व करता है? ऑप्शन है पंद्रह वर्ष से पैंसठ साल वर्ष तक, पंद्रह से चौ-, चौंसठ, फिर पंद्रह से छाछठ, पंद्रह से उनसठ। इसमें से कौन सा एज ये माना गया है कि हमारे देश में <clears throat> अगर इस जनसंख्या, इस एज के लोग हमारे देश में ज़्यादा हैं तो वहाँ पर कार्यशील क्षमता ज़्यादा रहेगी, कार्यशील कार्य करने वाले लोग ज़्यादा रहेंगे। या तो ज़्यादा कम वर्ष के भी लोग हमारे कोई काम नहीं करेंगे या ज़्यादा वर्ष के लोग भी रहेंगे तो वो ज़्यादा योगदान नहीं देंगे। इसलिए कहा जाता है कि जो बीच वाले हैं वो कार्यशील जनसंख्या जो होगी वो किसी देश के विकास के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। क्वेश्चन पूछा है कौन सा आंकड़ा जनसंख्या के कार्यशील आयु वर्ग का प्रतिनिधित्व करता है। कहा जाता है कि ये प्रतिनिधित्व कर सकते हैं कार्यशील जनसंख्या का। इन जनसंख्याओं को हम इस कैटेगरी में रख सकते हैं कि ये हमारी कार्यशील जनसंख्या है। यानी कि <clears throat> कई देशों में ऐसा देखा जाता है कि जहाँ पर जो मृत्यु दर बहुत कम होने की वजह से जन्म दर ज़्यादा होगी तो कम वर्ष के, कम वर्ष के लोग ज़्यादा रहेंगे, छोटे बच्चे ज़्यादा रहेंगे। मृत्यु दर कम रहेगी तो अधिक आयु के लोग क्या होंगे, वहाँ ज़्यादा रहेंगे। कई ऐसे देशों में देखा गया है कि यहाँ पर इन दोनों की अधिकता है, यानी कि मृत्यु दर भी ज़्यादा है, सॉरी कम है और जन्म दर भी ज़्यादा है। तो इसलिए वहाँ पर कार्यशील जनसंख्या ज़्यादा नहीं रहेगी, बुजुर्ग लोग ज़्यादा रहेंगे, छोटे बच्चे ज़्यादा रहेंगे, वहाँ पर युवा कम रहेंगे। तो इस वजह से देखा जा रहा है कई देश इससे ग्रसित हैं कि वहाँ पर कार्यशील जनसंख्या नहीं देखने को मिलती है या कम देखने को मिलती है। तो ये एज पूछा है तो कहा है पंद्रह वर्ष से पैंसठ वर्ष, पंद्रह से चौंसठ, पंद्रह से छाछठ और पंद्रह से उनसठ। तो यहाँ पर सबसे बढ़िया माना जाता है पंद्रह से उनसठ साल तक क्या है, ये हमारी क्या है, कार्यशील आयु वर्ग का प्रतिनिधित्व करता है। कई अर्थशास्त्रियों ने बताया कि इतने एज से इतने एज के लोग अगर किसी देश में, उस देश में ऐसे लोग, इस आयु के लोग ज़्यादा हैं तो उसका विकास करने की संभावना ज़्यादा होगी, वो और तेज़ी से कार्य करेगा और उसमें डेवलपमेंट आएगा, डेवलप करेगा वो। तो ये इसका ऑप्शन हो गया क्या, पंद्रह वर्ष से उनसठ वर्ष। Which one of the following figures represents the working age group of the population? Working age group of the population की एज पूछा है तो यहाँ आपका क्या हो गया, 15 टू 59 ईयर ओल्ड के जो लोग होते हैं, इसके बीच के जो लोग होते हैं वो कार्यशील जनसंख्या में वर्किंग जो हमारा फिगर है, working represent the working age group of the population. तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी।
सो, दोस्तों ये क्या है, कुछ क्वेश्चन है, आगे भी कुछ क्वेश्चन हैं। देखिए मिक्स करके हम लोग चर्चा कर रहे हैं, कहीं इकोनॉमिक geography में जा रहे हैं तो कहीं पॉपुलेशन geography में जा रहे हैं, कहीं वर्ल्ड geography में जा रहे हैं। ये सारी बातें हम लोग मिक्स करके चल रहे हैं ताकि आपको, क्योंकि एग्जाम्स में मिक्स करके ही क्वेश्चन आएंगे तो प्रैक्टिस यहीं शुरू करेंगे, डेली हमारा क्वेश्चंस रहेंगे। तो सोचिए अगर हम लोग ऐसे ही रेगुलर ये क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे तो हमारे कितने, अ, क्वेश्चंस बनते हैं, और आप इसका रिवीजन अगर करते हैं तो आपके लिए फ़ायदा रहेगा। English hindi दोनों के लिए रहेगा। और हाँ, अभी स्टार्टिंग में थोड़े कम क्वेश्चंस रहेंगे, ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं रहेंगे। धीरे धीरे हम लोग क्या होंगे, क्वेश्चंस के नंबर्स एक एक क्लास में बढ़ाते जाएंगे। क्या जैसे पिछले क्लास में पाँच था, आज और क्वेश्चन होंगे, फिर धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर भी ज़्यादा लिखने में टाइम बहुत जा रहा है, प्रॉब्लम होती है थोड़ा, तो इस वजह से अगर रेगुलर भी बने रहेंगे तो आपका ये आपके लिए अच्छा रहेगा। चलिए आगे कुछ क्वेश्चंस और देख लेते हैं। आगे क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सिंचित क्षेत्रों में निम्नीकरण का मुख्य कारण है? सिंचित क्षेत्र यानी कि कृषि का कार्य किया जाता है और वहाँ जब सिंचाई की जाती है उसकी वजह से निम्नीकरण होता है। तो एक बार English वाले इसके क्वेश्चन पहले देख लें। Which one of the following is the main form of degradation in irrigated area? निम्नलिखित में से कौन सिंचित क्षेत्र में निम्नीकरण का मुख्य कारण है? ऑप्शन है गली कटाव, मृदा लवणीकरण, हवा कटाव, भूमि की गाद। तो I hope कि English वाले भी समझ लिए। एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ। Which one of the following is the main form of degradation in irrigated area? निम्नलिखित में से कौन सिंचित क्षेत्र में निम्नीकरण का मुख्य कारण है? तो इसका आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? मृदा लवणीकरण, ऑप्शन बी। कैसे मृदा लवणीकरण क्या है इसे समझते हैं। <clears throat> सिंचित क्षेत्र की बात की जा रही है, यानी कि सिंचित क्षेत्र में कोई खेत है, कोई एरिया है, उसमें क्या किया गया, सिंचित कर दिया गया, उसमें जल भराव कर दिया गया, उसे भर दिया गया। लेकिन भारत में देखा जाता है, खास करके मैं भारत की बात कर रहा हूं, अगर लें तो भारत में कई जगह ऐसा है कि जल में लवण की मात्रा बहुत ज़्यादा है, सैलिनिटी उस जल में बहुत ज़्यादा है। अब जब किसी क्षेत्र में पानी भर देंगे तो उसमें क्या होगा, उसके साथ उसमें क्या होगा, सैलिनिटी भी जाएगी उसमें। हाँ, अगर जल का स्तर और ज़्यादा हो गया तब और लवणीकरण भी ज़्यादा हो जाएगा। <clears throat> साथ में उसमें जल निकास की अच्छी व्यवस्था नहीं है। कई ऐसी फसल है जिसमें जल उसमें भरा जाता है, सिंचित किया जाता है, फिर उसका जल निकालना भी उसमें से आवश्यक होता है। उसमें से निकालने की भी अच्छी व्यवस्था करनी चाहिए जिससे कि कुछ देर तक जल उसमें रहे, सिंचित रहे। कुछ इतना सेंटीमीटर या इतना सेंटीमीटर हर का अलग-अलग होता है कि इस फसल, ये फसल में ज़्यादा जल नहीं देना है या ज़्यादा जल देना है तो कुछ समय बाद उसमें से, उस खेत में से उस जल को निकास कर देना, निकाल लेना, बाहर कर देना है। लेकिन अच्छी व्यवस्था, निकासी की अच्छी व्यवस्था न होने की वजह से जल उसमें रह जाता है, साथ में उसके साथ उसमें जो सैलिनिटी है वो भी रहेगी और वो क्या करेगी, निम्नीकरण सिंचित क्षेत्रों के निम्नीकरण का मुख्य कारण बन जाएगी। ऐसा कई जगह देखा जाता है, जैसे कि मान लीजिए खारा पानी, खारा जल है वहाँ का और उसे सिंचित किया जाता है। जब सिंचित किया जाएगा, पानी ज़्यादा देर तक रहेगा तो उसमें क्या होगा, लवणीकरण उसमें हो जाएगा। इससे क्या होगा, मृदा निम्नीकरण होगा। तो यहाँ आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, मृदा लवणीकरण। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस प्रकार की आर्थिक गतिविधि सभी ग्रामीण बस्तियों में हावी है? Which one of the following type of economic activity dominates in all rural settlement? क्या कर रहा है, which one of the following activities of economic activity dominates in all rural settlement. Rural settlement में बात की जाती है तो हमेशा किसकी बात की जाएगी, ध्यान दीजिएगा। अब थोड़ा प्रोग्रेस हो रहा है, अब अलग-अलग भी सेक्टर के लोग इसमें सेक्टर में लोग काम कर रहे हैं, लेकिन मोस्टली ये देखा जाता है कि किस क्षेत्र में है। निम्नलिखित में से किस प्रकार की आर्थिक गतिविधि सभी ग्रामीण बस्तियों में हावी है। देखिए आप लोगों को लग रहा होगा कि टाइम मैं बहुत ज़्यादा ले रहा हूँ, एक क्वेश्चन को बहुत ज़्यादा देर तक बता रहा हूँ, तो आप ध्यान दीजिएगा कि केवल हम लोग क्वेश्चन कर रहे हैं। जो मैंने आपको बताई थी कि जो 2022 वाली सीरीज है, आप लोग वहाँ के माध्यम से लेक्चर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी है 2022 वाली सीरीज की, 60 प्लस वीडियो है वहाँ पे, तो इसके माध्यम से आप लेक्चर वाली क्लास लीजिएगा, यहाँ से आप क्वेश्चंस कीजिएगा, अपने लेवल को और ऊपर बढ़ाना है, क्योंकि केवल अगर लेक्चर्स में रहेंगे तो या केवल अगर क्वेश्चंस में रहेंगे तो नहीं काम चलने वाला है। दोनों साथ में लेके चलिएगा, लेक्चर सुनिएगा, साथ में क्वेश्चंस करते चलिएगा। इसलिए मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि अगर बाई चांस आप ये टॉपिक न पढ़े हों या मैंने ये टॉपिक उस वीडियो में डिस्कस न किया हो 2022 वाले में, तो आपको ये बातें यहाँ क्लियर हो जाए। या अगर क्वेश्चन दूसरे तरह से पूछता है तो अगर इससे जो मैंने बातें बताई उसमें से अगर कुछ मिल गया तो मामला फिट हो जाएगा। और इसलिए मैं ये थोड़ा एक्सप्लेन कर रहा हूँ, थोड़ा टाइम ले रहा हूँ, इसीलिए थोड़ा डेली चलेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे, बस, बस कुछ देर की बात और है। तो क्या कर रहा है, प्राथमिक गतिविधि है, द्वितीयक, तृतीयक, चतुर्थक। अभी मैंने कुछ देर पहले बात किया था कि ग्रामीण क्षेत्रों में लोग ज़्यादातर कृषि क्षेत्र में रहते हैं, वहाँ पे लोग खेती करते हैं। अब जब प्राथमिक क्षेत्र में जब देखा जा रहा है कृषि किया जा रहा है, तो कृषि को किस में रखा जाता है, प्राथमिक गतिविधियों में रखा जाता है। कृषि क्या है, प्राथमिक गतिविधियों में है, इसलिए हमारा इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा दक्षिणी अमेरिका राष्ट्रीय ओपेक का हिस्सा है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आज का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे हाईलाइट कीजिएगा। क्या है क्वेश्चन नंबर 14, निम्नलिखित में से कौन सा दक्षिणी अमेरिका राष्ट्र ओपेक का हिस्सा है पूछा है। ओपेक क्या है? Organisation of petroleum exporting country. क्या है? Organisation of petroleum exporting country. 1960 में इसकी स्थापना किया गया था ऑस्ट्रिया के वियना में।
कहाँ? ऑस्ट्रिया के वियना में। अभी मैं आपको बताता हूँ, ये जो ओपेक के बारे में यहाँ क्वेश्चंस दिया है, आपको ओपेक बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी भी एग्जाम्स में आप जाएंगे यहाँ के लिए आपको इंपॉर्टेंट है। इसलिए telegram channel पर आज के इस क्लास का ही जो telegram channel पर शेयर किया जाएगा वो किससे जुड़ा रहेगा? ओपेक से। तो इसलिए आप वीडियो देखने के बाद कुछ देर बाद आप ओपेक को जाकर telegram channel पर देखिएगा, समझिएगा, डिटेल में इसकी आपको इसके बारे में बताया गया है। तो ओपेक क्या है? Organisation of petroleum exporting country है, ऑस्ट्रिया के वियना में इसका मुख्यालय है। पूछा है कि इसमें से कौन सा देश इसका सदस्य नहीं है, हिस्सा नहीं है? ब्राजील, चिली, वेनेजुएला और पेरू। सॉरी, पूछा है इसका हिस्सा है, इसमें आ, इसका हिस्सा है, तो Brazil, Chile, Venezuela, Peru. English वाले एक बार देख लें। Which one of the following South American nation is a part of OPEC? Brazil, Chile, Venezuela, Peru. तो यहाँ आपका आप राइट ऑप्शन हो जाएगा वेनेजुएला। वेनेजुएला क्या है? ओपेक का हिस्सा है, organisation of petroleum exporting country. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उम्मीद है आपको यहाँ तक बातें अच्छे से समझ में आ रही हैं। क्वेश्चन ऐसा आप ध्यान से सुनिए कि आपको याद होते जाए, बस एक बार आपको और रिवीजन की आवश्यकता हो, बस उससे ज़्यादा नहीं। आगे बढ़ते हैं, फिफ्टी नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा अधिवास संरेखण तटीय क्षेत्रों के आसपास पाया जाता है? संरेखण तटीय क्षेत्रों के आसपास पाया जाता है। इससे क्वेश्चन अक्सर पूछते हैं, इस कोई भी एग्जाम्स में जाएंगे यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछता है। ये कहाँ से है? आपका सेटलमेंट geography से है। देखिए क्या कर रहा है कि आ, कौन सा अधिवास संरेखण तटीय क्षेत्रों के आसपास पाया जाता है। संरेखण लाइन लीनियर फॉर्म में है। आगे देखते हैं, English वाले को एक बार बता दे तब आगे बढ़ बताता हूँ मैं। Which one of the following form of settlement is found around coastal area? संरेखण तटीय क्षेत्रों में पाया जाता है। संरेखण तटीय क्षेत्र यानी तटीय क्षेत्र, नदी का तट क्षेत्र हो सकता है, किसी रोड का तट क्षेत्र हो सकता है, किसी पर्वत के किनारे पाए जा रहे हैं लाइन से, किसी घाटी में पाए जा रहे हैं। एक रेखीय रूप में अगर कोई अधिवास रहे, कोई इमारत है, किसी का घर है, लाइन से रेखीय रूप में लाइन से है, तो वो क्या है? संरेखी कहा जाता है, या जिसे बोला जाता है रेखी प्रतिरूप या लीनियर पैटर्न जिसे बोलते हैं। तो क्या लीनियर पैटर्न एक लाइन में एक रेखा के रूप में लोगों का घर हो, इमारत हो, वो क्या होगा हमारा लीनियर पैटर्न के अंतर्गत आता है। तो ऑप्शन देख लेते हैं क्या करा है, वृत्ति है, रेखीय है, संकर है, वर्गाकार। English वाले देखें, सर्कुलर है, लीनियर है, क्रॉस शेप्ड है और स्क्वायर है। वृत्ति को पहले समझते हैं। पूछा संरेखण यानी कि एक रेखा में जो रहेगा उसी को हम देखेंगे। तो वृत्ति वाली देखते हैं, नाम से आप पता चल जा रहा है कि रेखा के रूप में तो नहीं रहेगा, लेकिन फिर भी आपको बता देता हूँ कि अगर इससे अगर क्वेश्चन पूछ दे तो आपको क्या करना है।
किसी जगह पर आ, क्या हो गया, तालाब हो गया, और उस तालाब के चारों ओर लोग क्या करें, अपना अधिवास बना लें, सेटलमेंट, सेटल हो जाएं लोग, सेटलमेंट हो जाए वहाँ पर, अधिवास बना लें वहाँ पर। कोई तालाब है, जैसे फॉर एग्जांपल देखिएगा, ये क्या है, कोई तालाब है, ये क्या है, तालाब है। अब लोग क्या करें, इसके चारों तरफ क्या करें, अपना मकान बना लें, इमारत बना लें, ये क्या बना लें, इमारत बना लें। कोई तालाब हो गया, कुछ ऐसी चीज़ें हो गई, या कोई आ, रू, रूरल में जाएंगे को तो देखेंगे गांव में कोई बीच में मंदिर होती है, उस मंदिर के कोई मंदिर हो गई, उस मंदिर के चारों तरफ आप क्या करेंगे, घेर के वृत्तीय रूप में, सर्कुलर सर्कल के रूप में लोग अब उसके चारों ओर अपना घर बनाएंगे, बीच में वो मंदिर रहेगी। तो वो क्या है हमारा, यही तो है, वृत्ति है, वृत्तीय अधिवास है। वहाँ पर क्या है, वृत्तीय अधिवास है, सर्कुलर सेटलमेंट है वो, कि एक तालाब के चारों ओर जब ऐसे हो जाए तो वो वृत्त जैसी संरचना बन जाएगी। इसी तरह आपका कई अधिवास हैं, जैसे अधिवास जब पैटर्न पढ़ेंगे ना तो उसमें आपका लीनियर आएगा, यानी कि रेखीय आएगा, वृत्ताकार आएगा, तीरनुमा प्रतिरूप आएगा, सीढ़ीनुमा प्रतिरूप आएगा, और भी कई प्रतिरूप आएंगे। अब जैसे आपको बात कर दें वर्गाकार प्रतिरूप, वर्गाकार प्रतिरूप का मतलब ये है कि कोई आपकी ऐसी सड़क है और इसके चारों ओर क्या है, इस तरह से आपका लोग अधिवास बना लें, या कोई तालाब इस शेप में ऐसा है तो उसके चारों ओर लोग ऐसा वर्गाकार, या आपकी रोड ऐसे आ रही है, इधर से रोड आई, फिर ऐसे चली गई, फिर एक रोड ऐसे गई, फिर ऐसे रोड, ये क्या हो गया, ये आपकी क्या है, आप ध्यान दीजिएगा वर्ग के आकार में आप यहाँ पे बन जा रहा है अधिवास कुछ इस तरीके से, तो ये क्या हो गया, हमारा वर्गाकार हो गया। इसी तरह आपका तीरनुमा प्रतिरूप आ गया। तीरनुमा प्रतिरूप में क्या होता है दोस्तों कि ऐसे कुछ लोग ऐसे लाइन से रहेंगे, फिर यहाँ पे कुछ ज़्यादा लोग यहाँ पर अपना घर बना लेंगे, यहाँ पर ज़्यादा लोग अपना घर बना लेंगे ऐसे, यहाँ पर ज़्यादा लोग, अब इधर कम लोग ऐसे इधर रहेंगे, तो ये क्या हो गया, हमारा तीरनुमा प्रतिरूप हो गया। तारानुमा प्रतिरूप स्टार पैटर्न जो होगा, तारे जैसी संरचना बना देंगे कुछ इस तरीके से। अब इसमें लोग क्या है, अपना अधिवास बना लेंगे, तो ये क्या है, एक तारा जैसी संरचना बन जाएगी, तो वो क्या हो जाएगा, हमारा तारा प्रतिरूप हो जाएगा। इस तरह से हमारा वर्गाकार भी है। रेखी प्रतिरूप में जैसा मैंने बताया कि रेखी प्रतिरूप में कोई नदी प्रवाहित हो रही है, कोई नदी अगर सपोज that ये क्या है, नदी प्रवाहित हो रही है, अब इसके चारों ओर क्या हो, इधर दोनों सॉरी दोनों तरफ क्या हो, लोग अपना मकान बना लें, अधिवास कर लें, यहाँ पर रहने लगे, चाहे वो ग्रामीण हो चाहे नगरी हो। ये क्या होगा, इस तरह से इसमें नदी प्रवाहित हो रही है और इसके दोनों तरफ एक रेखा के रूप में जब हो रही है तो ये क्या हो गया, हमारा रेखी प्रतिरूप। और नाम से पता चल रहा है संरेखण तटीय क्षेत्र, तो इस तरह का कहाँ पाया जाएगा, रेखी प्रतिरूप, इसका राइट ऑप्शन होगा। तो ध्यान दीजिएगा ये रेखी प्रतिरूप का कुछ इस तरह से फिगर बनता है, ठीक है। I hope आपको ये मामला क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा औद्योगिक क्षेत्र भारत के IT उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? <clears throat> Which one of the following industrial region is a famous for IT industries in India? Chota Nagpur औद्योगिक प्रदेश, बंगलौर तमिलनाडु औद्योगिक प्रदेश, हुगली औद्योगिक प्रदेश और मुंबई पुणे औद्योगिक प्रदेश। तो आईटी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है तो आप कहेंगे बंगलौर तमिलनाडु औद्योगिक प्रदेश। अभी तो आज ओपेक के बारे में टेलीग्राम पे शेयर किया जाएगा, अगर आप लोगों की इच्छा होगी तो कमेंट कर दीजिएगा, इसके बारे में भी आपको कुछ देर बाद टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा डिटेल में आईटी औद्योगिक क्षेत्र जो हैं भारत के औद्योगिक क्षेत्र उसके बारे में। अभी तो ओपेक के लिए अगर कमेंट आएगा तो आपको ये भी दे दिया जाएगा, नहीं तो ये बाद में दिया जाएगा। आगे बढ़ते हैं। ये गर्म शुष्क हवाएं हैं जो रॉकी पर्वत के पूर्वी ढालों से उतरती हैं, मुख्यतः सर्दियों में, और उन्हें अक्सर स्नो ईटर के रूप में जाना जाता है। These are warm dry winds descending the eastern slope of Rocky Mountain primarily in winter and often referred to as snow eater. इसे समझ लेते हैं थोड़ा। देखिए क्या कर रहा है, ये गर्म शुष्क हवाएं, गर्म हवाएं हैं जो रॉकी पर्वत के पूर्वी ढालों से उतरती हैं। सपोज दैट ये क्या हमारा रॉकी माउंटेन है, इधर से कोई हमारी गर्म शुष्क पवन चली, गर्म शुष्क पवन है, क्या हुआ, ये पवन चली आगे। ये यहाँ पर आप समझिए कि रॉकी माउंटेन पे यहाँ पर अभी बर्फ जमी हुई है, लेकिन ये जो गर्म शुष्क पवन जब इधर आएगी तो इस बर्फ को क्या करेगी, पिघला देगी। ये क्या करेगी, बर्फ को पिघला देगी। इस वजह से इस पवन को क्या बोलेंगे, स्नो ईटर बोलेंगे, हिम भक्षणी। यानी कि इसके आने के वजह से जो वहाँ पर हिम जमा हुए थे वो सब खत्म हो गए, पिघल गए। तो ये क्योंकि ये गर्म शुष्क पवन है और ये रॉकी माउंटेन पे वेस्ट साइड, वेस्टर्न स्लोप से चढ़ती है ऊपर और ईस्टर्न स्लोप से नीचे उतरती है। तो ईस्टर्न साइड क्या करेगी, ये जो जितनी बर्फ रहेंगी उसे क्या करेगी, पिघला देगी, पिघल जाएंगी बर्फें। इस वजह से इसे स्नो ईटर बोलते हैं। अब इस पवन का नाम रख दिया गया, क्या नाम रखा गया है, फोहन, मिस्ट्रल, चिनूक, हरमेटन। तो इस पवन को क्या बोला गया, चिनूक बोला गया, जो रॉकी माउंटेन पर वेस्टर्न स्लोप से ऊपर चढ़ती है, ईस्टर्न स्लोप से नीचे उतरती है। ये गर्म शुष्क पवन है और ये बर्फ को पिघला देती है, इस वजह से इसे स्नो ईटर बोला जाता है या हिम भक्षणी बोला जाता है। तो ये क्या हो गया, इसका राइट ऑप्शन क्या हो गया, सी चिनूक। आगे बढ़ते हैं, आज का ये लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा निम्नीकरण प्रदूषक है? Which one, which of the following is a degradable pollutant, pollutant sorry.
तो पारा, लेस धातु, इस्पात, घरेलू वाहित मल, mercury, trace metal, steel, domestic, domestic sewage. तो यहाँ आपका घरेलू वाहित मल इसका क्या होगा, राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी। सो दोस्तों आई होप कि आपको ये जो क्वेश्चंस आज के थे अच्छे से समझ में आए हैं। एक एक चीज़ों को मैं कोशिश किया हूँ कि आपको एक्सप्लेन करके बताया जाए, ताकि आपको ये इससे जुड़ी अगर कोई और भी बातें पूछे तो वो आपको अच्छे से समझ में आ जाए। इसी तरह हम आगे भी और क्वेश्चंस करते रहेंगे। उम्मीद करते हैं कि आप लोग रेगुलर बने रहेंगे। अगर आप अभी क्वेश्चंस नहीं नोट किए हैं तो फिर से रिपीट करके एक बार आप क्वेश्चन ज़रूर नोट कीजिएगा और खुद से फिर आप उसे एक बार देखिएगा, समझिएगा, और बिना देखे तब आप उसे उसके ऑप्शन पर टिक लगाइएगा। ये दोस्तों क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है। एक एक क्वेश्चन को मैंने चुन चुन कर नोट करके आपके लिए लाया हूँ इस सीरीज में। आज इस सीरीज की दूसरी क्लास है। पीछे की क्लास अगर मिस हो गई है तो डिस्क्रिप्शन में प्ले लिस्ट की लिंक दी है, वहाँ से जाकर आप बाकी की क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है आप लोगों को ये सारी चीज़ें अच्छे समझ में आ गई हैं। आते हैं अपनी तीसरी क्लास में इस सीरीज के नेक्स्ट क्लास में और इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस के साथ, धमाकेदार क्वेश्चन के साथ। तब तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, थैंक यू।